नींबू के जो छोटे पौधे हैं लगभग एक से डेढ़ वर्ष तक के, उनकी सुरक्षा आप सर्दियों में कैसे करें। मेरे को अभी भी बहुत मैसेज आ रहे हैं कि मेरे पौधे पीले पड़ गए हैं और मेरे को इनको सर्दी से कैसे बचाव करूं। मैं सबके उत्तर देना मेरे लिए संभव नहीं है, जबकि मुझे पता है कि कई बातों का मैं पुरानी वीडियो में चर्चा कर चुका हूं और बता भी चुका हूं। वहां पर मेरे लिए दवाई बताना, ये सब बताना संभव नहीं है, क्योंकि मुझे उनकी ज़मीन की और उनके पौधों की पूरी जानकारी नहीं होती है। किसान साथियों, ये मेरा जो है ये लगभग सवा वर्ष का, जो पिछले वर्ष सितंबर में लगाया था, उसका पौधा है नींबू का, और ये साई सरबती का पौधा है। इसमें मैंने बताया था कि मैंने पिछली बार इसमें रिडोमिल गोल्ड ढाई ग्राम की ड्रिंचिंग करवाई थी। अब उस ड्रिंचिंग का क्या असर हुआ आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। इसमें ये देखिए, इसमें ये नए पत्ते शुरू हो गए हैं। ये देखिए, ध्यान से देखिए इनको, ये नए पत्ते शुरू हो गए। यहाँ भी देखिए आप इनको, ये नए पत्ते शुरू हो गए। इसे और देखिए, ये यहाँ से नए पत्ते शुरू हो गए। आप देखिए कि इस टाइम पाला पड़ रहा है, कभी-कभी पाले से जो ये छोटे होते हैं ये ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए नए पत्ते शुरू हो गए हैं। इससे घबराने की कोई ऐसी बात नहीं है। अगर पाले और ठंड से ये पत्ते गिर भी जाते हैं तो फरवरी आते आते आपके पत्ते और पौधा बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। मुख्य चीज़ क्या है कि आपको जिन्होंने नहीं किया है, मैंने पहले भी बताया था ताकि सर्दी शुरू होने से पहले एक बार इनमें क्लोरोपाइरोफास और ये कार्बनडिज्म का जो है ना उसका ड्रिंचिंग कर दीजिए, स्प्रे कर दीजिए। उसके बाद बताया था कि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड कम से कम सात से दस दिन बाद कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का स्प्रे और ड्रिंचिंग कर दीजिए। और तीसरी चीज़ ये रिडोमिल गोल्ड का। इनके क्या फ़ायदे होते हैं कि जो भी अगर आपकी फंगस होगी, जड़ों की फंगस सब खत्म हो जाएगी। नींबू में जड़ से बहुत ज़्यादा रोग आते हैं। और आपके जो कहीं भी अगर कोई कट होगा, सफाई करते हुए लग गया होगा या आपने टहनी सूखी काटी है तो उसकी भी रोकथाम होगी। अब आप इसमें एक कार्य और शायद कुछ भाइयों ने करवा भी लिया, नहीं होता करवाइए। अगर आपके पौधे एक साल के हो गए हैं तो इनमें ये बोर्डो पेस्ट अवश्य लगाएं। ये बोर्डो पेस्ट बहुत आवश्यक है। इससे क्या होगा कि कोई भी कीट या कोई भी बीमारी इसके तने पर नहीं आएगी और ये इसकी पूर्ण रोकथाम करेगी। अगर ये कर लेंगे, साल में दो बार बोर्डो पेस्ट अवश्य लगा। आप देखिए मैंने लगाया हुआ है, अब ये स्वस्थ रहेगा और सभी पौधों में मेरे ये फुटान शुरू हो गई है।
इन सब के बाद अगर आपके पत्ते गिर रहे हैं, थोड़े पीले हो रहे हैं, तो मैंने पिछली वीडियो में जो बताया था वो कार्य करिए और आपके पौधे बिल्कुल स्वस्थ होंगे। बोर्डो पेस्ट, बोर्डो पेस्ट में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड होता है और ये एक बहुत बढ़िया फंगिसाइड है जो आपकी जड़ों में और तने पर और पत्तियों पर काम करता है। कैंकर रोग से रोकथाम करता है, आपके जड़ गलन में भी कार्य करता है। इसलिए इसका प्रयोग करना सीखिए और इसको अवश्य करिए। आप अगर इस पर बहुत ज़्यादा ठंड है और छोटे पौधे हैं, आपके छः महीने के पौधे हैं और लग रहा है, आप कवर भी कर सकते हैं और कवर ना करो तो उसमें स्वाधीन का स्प्रे कर सकते हैं जिसमें टोबैकोनाजोल है और जिसमें आपका ये सल्फ़र है, या जो सल्फ़र 90 परसेंट है उसका प्रयोग कर सकते हैं। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि आप केवल डिकम्पोजर का स्प्रे करिए, उससे भी हो जाएगा। आप कर कर देख लीजिए, मैंने नहीं किया है। अगर आप नींबू के पौधों की दो साल अच्छी तरह देखभाल करेंगे तो बाद में इतनी आवश्यकता नहीं होगी। प्रथम दो वर्ष में नींबू के पौधों की बहुत देखभाल करनी पड़ती है और दो रोग इनमें सबसे ज़्यादा आते हैं। एक जड़ गलन का रोग, अगर आप अधिक पानी देंगे, और दूसरा पत्तों में कैंकर का रोग, और हाँ एक तीसरा इसमें लीफ माइनर का रोग आता है। इन तीन से सुरक्षा करिए और आपके पौधे ठीक चलते जाएंगे। ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में अवश्य लिखें। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।